नमस्कार मैं हूँ समित NETV में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हमाई साथ में हैं बॉलेवोड एक्टर शांतनू है शरी जो की अभी हाली सीरीज केंपस बीट सीजन टू में नजर आ जोके इससे पहले आपने इनको गंगु भाई काठी अवाडी में भी देखा होगा चली हम आपको उनसे मिलवाते हैं शांतनू हम से जुनने के लिए बहुत-बहुत धिन्वाद सभसे हले तो मैं आड से ये पूछना चाहता हूं कि आज कल फीलमेकर सिज् Bluetooth 4SEGめて रहें तो जो पहले फऱ्र्च पर्ट आरहें फिर अथ फेर्श पर्र्ट आ रहें तो इसका है तो इसका क्या है क्या filmmakers का content नहीं है कि क्या रीजन है आप क्या कहीं इस बारे में नहीं नहीं है नहीं है नहीं है लोग जुड़ना चाहते हैं एक किसी चीज से be it a project so they want to prolong it I think मुझे ऐसा लगता है कि आप अगर एक चीज से जुड़ जाते हो तो once people connect with something I think they buy it by default has a recall value so I think वोस चीज पर हाफ करने की कोशिश कर रहे है like for example biggest example will be gather I mean it was a huge hit and then second one I think इतना nostalgia value था and gather 2 में जितना जो back and forth दिखाया भी है like पहले gather film की भी clips है उसमे so by default आप emotionally attach हो जाते हो you know you have those memories जब आप देख रहे होंगे या फिर उस scene की कुछ memories होंगी so by default you feel like अरे हां यार यह मैं इसका part था you know somehow so I think maybe शायद वो a factor होगा this is not the only factor I think but yeah यह हो सकता है major factor हो सकता है जैसे आप इससे पहले गंगोवाई काठियावडी में आले भट के साथ नज़र आए थे तो हर इत प्रोजेक्ट में नए नए actor के साथ काम करना कितना आपके लिए चलेंज़ फुल रहता है यह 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 वादा प्रोजेक्ट बहुत चालेंजिंग था I would say because यह मेरा भी गारेक्टर बहुत ही different as compared to what I have played in the past और इसमें यह क्योंकि एक dance-based show भी है तो इसमें आपके major जो casting हुई है उनकी वो dancers है and most of them का यह पहला प्रोजेक्ट है so it was lovely to to you know absorb इदम यंग एनरजी फ्रेश एनरजी एक रहुनेस के साथ so ऐसा नहीं है कि मतलब इन लोग बहुत ही मज़े विकलाकार है but इन्होंने बहुत चाह काम किया so इनके साथ workshops करने में बहुत मज़ा आया उसमें उसमें चीजे आयन आउट हो जाती है आप समझने लगते हो कि एक क्या करने वाला है क्या नहीं करने वाला है what what the approach is gonna be so lot of you know credit goes to the maker makers के साथ तो चलो equation हम जैसे भी match कर लेते हैं पर जो एक you know well-known actors जो रहते हैं जैसे मैं अलिया वट की बात करो उनके साथ एक equation बटाना किना मुश्किल होता है um with Alia I I didn't have any problem you know setting an equation with her because she was so humble and grounded and and easy to approach so मुझे वो icebreaker moment लगा ही नहीं so I think that's the quality of a very good artist as well कि सामने वाले को उतना मौका ही नहीं देने का जरुवत पड़ता है कि you feel any kind of like uncomfortable in terms of approaching that person or doing a scene with her so it just came naturally to me I think that's her plus point and that's something I have also learned कि जब आप किसी सेट में अगर आप बढ़े हो you know so so called star हो या superstar हो so it's very very important कि आप बाकी को को वो महसूस ना करने दे वो approach मलब that free flow should be there in terms of कि आप भो लोग भी मुझे अप्रोच कर सकते कर सके और मैं भी उनका अप्रोच कर सको कुछ बाकी लोग का भी तो इनपूट होगा तब तो feedback से आपका भी रोल और बढ़ा होगा और पाइडिंग में लिग कि वर इस वर केमपस वीट के शूट के ताइम ऐसे कुछ एक्टिंग को लेकर कुछ एक्टिंग को लेकर कुछ खुआ हो इसा कुछ लुए हो इसा कुछ वुए हो इसा कुछ जोग तो बिलकुल भी निया I think the as I said the energy बहुत अच्छे लोग है लोग य तो I thoroughly enjoyed in terms of like the shooting process though it was hectic but बहुत मज़ा आया काम करके because dance projects without passion without the kind of dedication everyone has shown वो पॉसिबल नहीं मैंने आपकी एक post में पढ़ा था कि आपने कहा था कि गंगुवाई काढ़ी है वाड़े की shoot के time Sanjali लिए भंसाली जी ने आपसे कुछ ऐसा कहा था कि महनत करोगे तो आगे बढ़ोगे तो वो पूरा किस्सा था कि अगर आपको याद हो तो अगराल आपको याद अगराए तो आपकी अगराए और आगे कैसे क्या करना है क्या नहीं क्यालषा क्या करना है you know don't jump into a lot of things give yourself time patience and then things will fall in place so yeah that that's how it happens so it's a good incident to a I have a movie lined up with Neeraj Pandey sir it's called Auro Mekana Dhamtha jis mein Ajay sir hai tabu ma'am hai sahih manj rekar hai and Jimmy Shergil hai so us mein wo film hai there's a season three of campus beats obviously that's lined up and ek bengali regional film garra ho mein first time my debut in bengali industry that's called Chal Chitro directed by Pratim Das Gupta so yeah these are the few things that I can talk about so yeah Shantanu ji hamse zunne ke liye bhoat bhoat dhanabad thank you so much thank you bhoat dhano baad milio bhoat acha laga yeh te hai hamaare saath bollywood actor Shantanu Maheshwari jinnonne apni series campus beat season two or gangu wai ka tia wadhi ke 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 wadhi